श्रोताओं, आज के इस कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम मना रहे हैं विश्व हृदय दिवस और आज इस मौके पर शहर के जाने माने वरिष्ठ हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर योगेंद्र सिंह हमारे बीच हैं। डॉक्टर योगेंद्र सिंह, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
हम सबसे पहले जानना चाहेंगे कि विश्व हृदय दिवस क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या कारण है, क्या उद्देश्य है?
देखिए, जो विश्व हृदय दिवस है ये वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन एक संस्था है, वो इसको मनाती है। और इसके मनाने के पीछे जहाँ तक इसकी शुरुआत देखें, अगर हम थोड़ा बैकग्राउंड में जाएं तो वेस्टर्न कंट्रीज़ में specially United States of America में 50-60 के दशक के दौरान जिस समय उनका एक इंडस्ट्रियलाइजेशन या एक इकोनॉमी उनकी एक बहुत डिफरेंट तरीके से ग्रो कर रही थी, क्योंकि हार्ट की बीमारियां जो होती हैं वो एक लाइफ स्टाइल डिजीजेज होती हैं। तो जब भी एक ट्रांजिशन होता है from under developed country to developed country, affluence बढ़ता है, सीडेंटरी लाइफ स्टाइल बढ़ती है, सो उसमें लाइफ स्टाइल की बीमारियां भी बढ़ती हैं। सो ये देखा गया कि इन बीमारियों के इलाज में तो डेफिनेटली जो भी एडवांसमेंट हुए हैं दवाइयों के तौर पे, ऑपरेशन के तौर पे, वो सारी चीज़ें तो जारी थी, लेकिन अगर हमको किसी चीज़ को रोकना है सो उसको रोकने के लिए जो कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन है, समाज का सहयोग और समाज की अवेयरनेस दोनों बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जब एक चीज़ें जन आंदोलन बनती हैं तब उसका नतीजा एक ग्राउंड लेवल पे आता है। तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन को ध्यान में रखते हुए वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन ने इस विश्व हृदय दिवस को मनाना शुरू किया, ताकि हार्ट से रिलेटेड जो भी बीमारियां हैं उनको कैसे रोका जा सके, क्या-क्या एहतियात हम बरत सकें ताकि इस तरह की बीमारियां ना हों, और अगर होती भी हैं तो उनका कैसे समाधान किया जाए। तो उस चीज़ के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, ताकि समाज में एक अवेयरनेस फैल सके, उसके लिए इस तरह के प्रोग्राम का आयोजन किया गया।
हम कह सकते हैं कि एक वैश्विक अभियान है और लाखों लोग हृदय संबंधी समस्याओं से अपनी जान गंवा देते हैं और भारत में विगत कुछ वर्षों में इसमें अभूतपूर्व वृद्धि देखी गई है। निश्चित तौर पर जीवन शैली में जो बदलाव आया है उसका हृदय पर प्रभाव पड़ा है। इस बार की डॉक्टर साहब थीम क्या है विश्व हृदय दिवस की?
देखिए, इस बार की जो थीम है वो है use heart for every heart, ये थीम है।
जी।
तो उसका मतलब ये हुआ कि आपको जो भी लोग हैं जो इस तरह की बीमारियों से ग्रसित होने की संभावना है जिनको, या कोई इस तरह की बीमारियों से ऑलरेडी ग्रसित हैं, उन लोगों के लिए एक कंपेशनेट या पैशनेट होकर उनका ध्यान रखना, या ताकि वो प्रॉब्लम रिकरेंट ना हो या उस चीज़ को रोका जा सके।
हृदय शरीर का सबसे नाजुक अंग है और इसकी खास देखभाल की ज़रूरत पड़ती है। हमारे श्रोताओं को थोड़ा संक्षेप में बताएं डॉक्टर साहब कि हृदय किस तरह की भूमिका निभाता है हमारे शरीर में।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। देखिए, हृदय जो है एक तरीके से पूरे शरीर के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गन है, क्योंकि शरीर के जितने भी ऑर्गन हैं उन सबको न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है और न्यूट्रिएंट्स का मतलब हो गया जो भी प्रोटीन, फैट, जो भी चीज़ें हैं, ऑक्सीजन, इन सारी चीज़ों को बोलते हैं। सो किसी भी टिश्यू में इन चीज़ों को पहुंचाने का जो कार्य है वो हृदय करता है। तो सारे ऑर्गन कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली हृदय पर निर्भर करते हैं और अपनी नॉर्मल प्रक्रिया के लिए, ताकि वो नॉर्मली काम कर सकें। इसलिए हृदय का स्वस्थ रहना बहुत ही आवश्यक है।
इसका स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है, लेकिन कुछ रोग हैं जो जन्मजात हो जाते हैं, कुछ बाद में जीवन शैली के कारण। थोड़ा बताएं कि कौन कौन से प्रमुख रोग हैं हृदय के।
देखिए, हृदय के जो बीमारियां हैं वो कई कैटेगरीज में आप उनको बांट सकते हैं, बट दो मुख्य कैटेगरीज हैं। एक तो जो जन्मजात होती हैं और दूसरा जो एक्वायर्ड होती हैं, मतलब जो हम बाद में एक्वायर करते हैं अपनी जीवन शैली की वजह से या इन्वायरमेंट की वजह से। सो ये दो तरीके की बीमारियां होती हैं। जो जन्मजात बीमारियां होती हैं उनमें तो रोकने के लिए जो भी एहतियात बरतने हैं वो एक डिफरेंट लेवल पे होते हैं, उसके बारे में भी अवेयरनेस होना आवश्यक है। बट स्पेशली जो जीवन शैली से रिलेटेड होते हैं, ये एक तरीके से ओवरऑल सोसाइटी में जो उनकी फ्रूटफुल ईयर्स हैं उसको बहुत सीवियरली अफेक्ट करते हैं। क्योंकि नॉर्मली जो आपके एक प्रोडक्टिव लाइफ होती है, अगर हम मान लें कि 30 से लेकर 60 साल का वर्ष एक प्रोडक्टिव लाइफ आपकी होती है जिसमें आप काम करते हैं, देश के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं, इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करते हैं। सो वो प्रोडक्टिव लाइफ कहीं ना कहीं जो लाइफ स्टाइल वाली हार्ट की बीमारियां हैं जिसमें कि हाइपरटेंशन और हार्ट अटैक, एंजाइना, ये प्रॉब्लम्स आती हैं, वो कहीं ना कहीं उसको अफेक्ट करता है। तो उससे हर चीज़ में समाज की, देश की, हर चीज़ की प्रोडक्टिविटी उससे प्रभावित होती है।
तो कह सकते हैं कि इसका कहीं ना कहीं हमारी अर्थव्यवस्था पर भी प्रभाव पड़ता है और व्यक्ति की अर्थव्यवस्था पर तो पड़ता ही। अगर हृदय रोग है तो लंबे समय तक इलाज होगा, इलाज भी महंगा है, लेकिन इसका देश की अर्थव्यवस्था पर भी प्रभाव पड़ता है।
बिल्कुल, ये आपने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि वो आपका प्रोडक्टिव पीरियड होता है जिसमें जैसे आपके घर की अर्थव्यवस्था है उसमें भी आप एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और अगर उसी दौरान आप किसी ऐसी बीमारी से ग्रसित हैं जिसकी वजह से आप काम पे नहीं जा पा रहे हैं या काम से आपको दूर रहना पड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं वो आपके घर की अर्थव्यवस्था को भी अफेक्ट करता है और समाज और देश की अर्थव्यवस्था को भी इनडायरेक्टली अफेक्ट करता है। तो इसलिए पूरी कोशिश ये होती है कि किसी तरीके से हार्ट की प्रॉब्लम्स को अर्ली आइडेंटिफाई करके और उस व्यक्ति को हम जल्दी से जल्दी ठीक करके उसकी अपनी प्रोडक्टिव लाइफ में उसको वापस भेज सकें, सो that वो अपने परिवार, समाज और देश का बेहतर ख्याल रख सके।
डॉक्टर साहब, ये सीएडी क्या है जिसे हम कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ कहते हैं?
देखिए, सीएडी उसका एक मेडिकल नोमेनक्लेचर है, कोरोनरी आर्टरी डिजीज। तो कोरोनरी आर्टरी डिजीज का मतलब ये होता है जो हार्ट को ब्लड सप्लाई होती है उनको, उन आर्टरीज को कोरोनरी आर्टरीज बोलते हैं, और जब उसमें ब्लॉकेज आ जाता है तो उस बीमारी को कोरोनरी आर्टरी डिजीज बोलते हैं, जिसके जो सिम्टम सामान्यतः एंजाइना या हार्ट अटैक होते हैं, और यही एक लाइफ स्टाइल से रिलेटेड बीमारी है। एरिथमिया जैसे कि हार्ट के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो उसका वेस्कुलर कंपोनेंट मतलब जिससे खून का दौरान जाता है, और दूसरा एक कंपोनेंट होता है जो कि हम लोग ईसीजी में रिकॉर्ड करते हैं।
जी।
बेसिकली ईसीजी हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है। सो हार्ट में बेसिकली एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है और वो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जब मैकेनिकल एक्टिविटी में कन्वर्ट होती है तो हार्ट उस ब्लड को पंप करता है। सो जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी के डिस्टर्बेंस होते हैं उनको एरिथमिया बोलते हैं, और जो मैकेनिकल एक्टिविटी के डिस्टर्बेंस होते हैं एक लेमैन के तौर पर उनको हम लोग हार्ट अटैक, एंजाइना या कार्डियक अरेस्ट इस तरह की प्रॉब्लम से या वाल्व की प्रॉब्लम से डिनोट करते हैं।
आमतौर पर चर्चा होती है रूमेटिक हार्ट डिजीज़, ये क्या है डॉक्टर साहब?
देखिए, रूमेटिक हार्ट डिजीज़ एक तरीके की हार्ट में इन्फेक्शन की बीमारी है। हाँ, ये लाइफस्टाइल से रिलेटेड नहीं होती है, ये एक इन्फेक्शन की बीमारी है। जब आपको इन्फेक्शन होता है तो कहीं ना कहीं वो इन्फेक्शन आपके हार्ट के वेल में भी हो सकता है और उसकी वजह से रूमेटिक हार्ट डिजीज़ होती है। बट ये बीमारी जैसे कि मैंने कहा पहले भी कि जैसे जैसे किसी देश में एक ट्रांजिशन आता है, तो अब रूमेटिक हार्ट डिजीज़ आज से 20-25 साल पहले काफ़ी ज़्यादा प्रिवलेंट हुआ करती थी। अब धीरे धीरे उसका जो प्रिवलेंस है वो कहीं ना कहीं एक थोड़ा डाउनहिल की तरफ है, मतलब वो धीरे धीरे कम हो रहा है because of improved social condition, जो सामाजिक चीज़ें बेहतर हो रही हैं उसकी वजह से।
तो अब हमारे श्रोताओं को डॉक्टर साहब ये बताएँ कि इसके पीछे खास कारण क्या है, और सामान्य तौर पर चर्चा होती है कि हार्ट अटैक हो गया या हार्ट फेलियर, तो इनके बीच में अंतर क्या है?
देखिए, पहले मैं आपको जो प्राइमरी प्रॉब्लम है जिसको कि हार्ट अटैक, एंजाइना, ये बेसिक शिकायतें हैं। सो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जब अगर कोई भी व्यक्ति सपोज कोई डायबिटीज़ से ग्रसित है, कोई ब्लड प्रेशर से ग्रसित है, या अगर आप स्मोक करते हैं, तंबाकू खाते हैं, या आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, या आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं, सो ये पाँच छः चीज़ें हैं जो आपको एक हार्ट की प्रॉब्लम के रिस्क पे डालती है। तो हार्ट की प्रॉब्लम का मतलब हो गया कि आपकी हार्ट की नसों में जो कोरोनरी आर्टरीज हैं उसमें कोई रुकावट आ रही है, उसमें कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो रहा है जिसकी वजह से रुकावट आ रही है। सो अगर वो धीरे धीरे होती है रुकावट, एक स्टेबल फॉर्म में होती है, तो वो एंजाइना की तरह प्रकट होती है। मतलब आपको चलने में सीने में दर्द हो सकता है जिसको कि एंजाइना बोलते हैं, या चलने में सांस फूल सकती है, वो एक एंजाइना की शिकायत है। वो एक इलेक्टिव प्रॉब्लम होती है, उसमें आपके पास वक्त भी होता है कि आप डॉक्टर से संपर्क कर सकें। दूसरी इसमें जो समस्या होती है जो कि कई बार घातक भी होती है, वो होती है एक इमरजेंसी प्रॉब्लम जिसको कि हार्ट अटैक बोलते हैं। तो अगर ये जो ब्लॉकेज की समस्या है अगर ये बहुत रैपिडली होती है, रैपिडली मतलब घंटों में हो रही है या दिनों में हो रही है, सो ये बहुत फास्ट होती है। सो इसको जब ये मैनिफेस्ट करती है तो ये हार्ट अटैक के माध्यम से मैनिफेस्ट करती है, और ऐसे में व्यक्ति को बैठे-बैठे भी सीने में दर्द हो सकता है, पसीना आ सकता है, दर्द लंबा हो सकता है, और ईसीजी में भी काफ़ी परिवर्तन आ सकते हैं। सो ये हार्ट अटैक की प्रॉब्लम है। सो ये दो बेसिक समस्याएं होती हैं। अगर हमने इन समस्याओं को अर्ली स्टेज पे ही जांच के इलाज कर लिया तो हम आगे इससे होने वाले कॉम्प्लिकेशन से बच सकते हैं। अब अगर इन समस्याओं का इलाज नहीं हुआ, ये कॉम्प्लिकेट हो गई, तो वो हार्ट फेल्योर में कंट्रीब्यूट हो जाती है, मतलब हार्ट फेल्योर में कन्वर्ट हो जाती हैं। और अगर हार्ट फेल्योर का भी सही से इलाज नहीं किया गया समय रहते, तो वो फिर कार्डियक अरेस्ट में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये इस तरीके का कैस्केड है।
डॉक्टर साहब, आपने लक्षणों की बात की, छाती में दर्द, सीने में जकड़न और सांस लेने में दिक्कत। इसके अलावा आमतौर पर ऐसा कहा जाता है कि जैसे गर्दन, जबड़े या गले में दर्द हो रहा है या बाजुओं में दर्द है, तो ये इससे आगे के लक्षण हैं?
देखिए, ऐसा होता है कि जो मैंने लक्षण सीने में दर्द के बोले वो एक क्लासिकल लक्षण है, मतलब हो सकता है मेजोरिटी पेशेंट्स को वैसे लक्षण हो, बट कुछ पेशेंट्स को स्पेशली अगर आपको डायबिटीज़ है, फीमेल्स में, ओल्ड एज में, कुछ जो है अनक्लासिकल या नॉन क्लासिकल लक्षण भी हो सकते हैं। उसमें जैसे गले में दर्द होना, जबड़े में दर्द होना, बाएं साइड की उंगलियों में दर्द होना, कई बारी शुगर के मरीजों में दर्द ना भी होना, जिसको कि साइलेंट हार्ट अटैक बोलते हैं, तो उसकी भी संभावना होती है।
चक्कर आना या बेहोशी?
देखिए, चक्कर आना और बेहोशी भी हो सकता है, बट वो यूजली एक कॉम्प्लिकेटेड हार्ट अटैक का लक्षण ज़्यादा है रादर देन एक सामान्य हार्ट अटैक का।
आमतौर पर हाथ पैरों में सुन्नपन भी होता है, तो क्या ये भी इसके लक्षणों में गिना जा सकता है?
देखिए, सुन्नपन का लक्षण बहुत स्पेसिफिक लक्षण नहीं है, बट अगर आपको डायबिटीज़ है तो किसी भी लक्षण को नज़रअंदाज ना करें।
जी। और डॉक्टर साहब, आपने कहा कि जांच अगर हम प्रारंभिक दौर पर ही कर लें तो पता लग सकता है और इलाज हो सकता है। स्क्रीनिंग टेस्ट कौन-कौन से हैं इसके लिए?
देखिए, अगर हम हार्ट की समस्या को देखें तो उसमें जो सबसे मुख्य स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट है ईसीजी होना। सो ईसीजी एक बेसिक टेस्ट है जिससे हमको बहुत कुछ जानकारी मिलती है और उससे आगे के टेस्ट कराने का भी डायरेक्शन मिलता है। उसके आगे के जो टेस्ट होते हैं, जैसे आप अपना कोलेस्ट्रॉल चेक करा लें, लिपिड प्रोफाइल करा लें, या फिर जो इकोकार्डियोग्राफी है या ट्रेडमिल टेस्ट है, इन सारे टेस्टों के माध्यम से हम एक हार्ट से होने वाली प्रॉब्लम्स का अर्ली स्टेज पे कई बार पता लगा सकते हैं।
डॉक्टर योगेंद्र सिंह, आमतौर पर हम इन्फेक्शंस की बात करते हैं, तो क्या हृदय में भी किसी प्रकार के इन्फेक्शंस होते हैं?
देखिए, होते हैं, ऐसा नहीं है कि हृदय में इन्फेक्शन नहीं होते हैं, बट हृदय में इन्फेक्शन की बीमारियां काफ़ी अनकॉमन है, बहुत कॉमन नहीं है।
जी जी।
जैसा कि मैंने आपको बोला, रूमेटिक हार्ट डिजीज एक इन्फेक्शन की ही बीमारी है, बट धीरे धीरे अब उसका कहीं ना कहीं इंसिडेंस कम हो रहा है।
डॉक्टर साहब, जैसे हम बात कर रहे थे कि अब ट्रांजिशन फेज़ में है, हम विकासशील देशों से विकसित श्रेणी में जा रहे हैं, जीवन शैली में परिवर्तन हुआ है, क्या वायु प्रदूषण भी कहीं एक कारक है?
देखिए, वायु प्रदूषण को बहुत सारी स्टडीज़ में इम्प्लीकेट किया गया है, बट अभी भी वायु प्रदूषण को बहुत ज़्यादा लिंक जो है फेफड़े की डिजीज़ से ज़्यादा किया जाता है रादर देन हार्ट की डिजीज़ से।
जी।
बट कुछ जगहों पर ऐसा देखा गया है कि वायु प्रदूषण की वजह से कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हार्ट पे असर पड़ता है, बट एक डायरेक्ट कारण शायद नहीं है।
डॉक्टर योगेंद्र सिंह, अब हमारे श्रोताओं को बताएं कि यदि कोई इमरजेंसी कंडीशन आती है, जैसे चेस्ट में पेन है, सीने में जकड़न हो रही है, तो उस समय तुरंत क्या किया जाए?
देखिए, अगर किसी भी व्यक्ति को चेस्ट में पेन हो रहा है, स्पेशली अगर वो उस एज ग्रुप में है जिसमें कि हार्ट की प्रॉब्लम्स की संभावना ज़्यादा रहती है, जैसे कि 30 साल या 40 साल की उम्र के आसपास अगर आपको डायबिटीज़ है या आप स्मोक करते हैं, तम्बाकू खाते हैं, तो अगर आपको रिस्क फैक्टर्स हैं हार्ट की प्रॉब्लम्स के, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप अपना ईसीजी अवश्य कराएं, क्योंकि ईसीजी जिस समय आपको दर्द हो रहा है उस समय अगर ईसीजी कर लिया गया और उसमें ईसीजी में उस समय हार्ट में होने वाली किसी भी हलचल को बहुत सटीकता से पकड़ा जा सकता है। तो इसलिए ईसीजी एक ऐसा टेस्ट है जिससे सिम्टम के दौरान अगर हमने उसको करा तो आप बहुत कुछ जो है चीज़ों का अर्ली स्टेज में पकड़ सकते हैं।
डॉक्टर योगेंद्र सिंह, क्या फैमिली मेडिकल हिस्ट्री और डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन का होना भी एक चिंता का विषय है?
बिल्कुल। देखिए, अगर फैमिली हिस्ट्री का मतलब ये हो गया कि शायद जेनेटिकली आप जो है प्रीडिस्पोज्ड हैं, मतलब आप में ज़्यादा चांस है हार्ट की प्रॉब्लम होने के। सो अगर किसी व्यक्ति के पेरेंट्स को, स्पेशली अगर दोनों पेरेंट्स को हार्ट की प्रॉब्लम्स हैं, सो ऐसे व्यक्ति में हार्ट की प्रॉब्लम होने की संभावना ज़्यादा होती है, स्पेशली अर्ली एज में संभावना थोड़ी ज़्यादा रहती है। उसी तरीके से ब्लड प्रेशर भी एक रिस्क फैक्टर है हार्ट की प्रॉब्लम का। अगर आपका ब्लड प्रेशर है, है और अगर वो कंट्रोल्ड नहीं है, अगर आप दवाइयाँ नहीं ले रहे हैं, तो आपको हार्ट अटैक होने की संभावना कहीं ना कहीं ज़्यादा रहेगी।
डॉक्टर साहब, इसका खान पान का क्या प्रभाव पड़ता है हमारे हृदय रोगों में?
देखिए, खान पान डेफिनेटली हमारे हृदय को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, क्योंकि खान पान में जो मेन कंपोनेंट हैं खान पान के, जिसमें कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं। सो अगर हम देखें इसमें जो फैट है, अगर हम फैट का इंटेक बहुत ज़्यादा लेते हैं, स्पेशली जो सेचुरेटेड फैट है, सो वो कहीं ना कहीं शरीर में जाकर कोलेस्ट्रॉल में कन्वर्ट होता है और हमारे हार्ट की आर्टरीज में डिपॉजिट होता है। तो खान पान का एक बहुत अहम रोल होता है हार्ट की प्रॉब्लम्स में। स्पेशली मैं इस बात को बहुत एम्फेसाइज करना चाहूँगा, बहुत कहना चाहूँगा कि जिन लोगों को रिस्क फैक्टर हैं या जिनकी फैमिली में हार्ट की प्रॉब्लम्स है, वो अगर अर्ली स्टेज से ही अपने खान पान को व्यवस्थित करते हैं तो कहीं ना कहीं वो हार्ट की प्रॉब्लम्स को डिले कर सकते हैं। अर्ली स्टेज का मेरा मतलब ये हो गया कि आमतौर पे जो खान पान का असर आपके सेलुलर लेवल पे जाके पड़ता है, उसमें कई वर्ष लगते हैं। वो ऐसा नहीं है कि आज मैं फैट खाना शुरू करूं और कल मेरे हार्ट की नसों में कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट होगा, ऐसा नहीं होता है। अगर हम इसी तरीके से अगर हम आज से परहेज शुरू करें तो ऐसा नहीं कि कल से मेरी नसें एकदम ठीक हो जाएंगी। सो जब आप जो खान पान है, जब आप वो कई वर्षों तक उस व्यवस्थित खान पान में अपने आप को रखते हैं, तब जाके आपको उसका फायदा मिलता है। तो इसलिए अर्ली स्टेज से ही आप इसको शुरू करेंगे तभी आपके लिए फायदेमंद रहेगा।
तो विश्व हृदय दिवस के अवसर पर क्या संदेश है आपका हमारे श्रोताओं के लिए?
देखिए, विश्व हृदय दिवस पर मैं श्रोताओं को यही संदेश देना चाहूँगा कि आप जो हैं बहुत ही सिंपल चीज़ों को फॉलो करके आप अपने हार्ट से होने वाली किसी भी प्रॉब्लम से बच सकते हैं, जिसमें कि आपको रेगुलर एक्सरसाइज करना है, अपना खान पान व्यवस्थित रखना है, बहुत तला भुना नहीं खाना है, नमक का सेवन कम करना है और बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू मतलब टोबैको का कंजम्पशन किसी भी फॉर्म में आपके लिए डेंजरस है।
तो डॉक्टर योगेंद्र सिंह, आज आप इस कार्यक्रम में आए और विश्व हृदय दिवस के अवसर पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे श्रोताओं के साथ साझा की। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
धन्यवाद।